Fiverr पे मैं walk out of the door pricing strategy को यूज़ करके कितने ज़्यादा क्लाइंट से अच्छे पैसे कमाता हूँ उसके बारे में आज बात करूँगा। Walk out of the door pricing generally car industry में यूज़ होती है और उसका एक टोटली डिफरेंट मतलब है। उसका मतलब है कि शोरूम से बाहर आपको गाड़ी कितने की पड़ेगी। मैंने उसी टर्मिनोलॉजी को थोड़ा सा चेंज किया है, वो ये कि क्लाइंट को जब भी आपने कोट प्रोवाइड करनी है तो किस तरह से प्रोवाइड करनी है, आपने अपने जहन में प्राइसिंग का क्या स्ट्रक्चर बनाना है उसके बारे में बेसिक सी गाइडलाइन दूंगा और बताऊंगा कि किस तरह इसको मैं यूज़ करके बहुत सारे क्लाइंट जो कि कम पैसे जहन में लेके आए होते हैं उनसे बेहतर पैसों का ऑर्डर ले लेता हूँ, और बहुत सारे क्लाइंट्स जो सोच रहे होते हैं कि मैं इससे काम नहीं करवाऊंगा क्योंकि ये महंगा है, उनको जाते जाते मैं दोबारा से रोक लेता हूँ एक डिफरेंट प्राइसिंग स्ट्रैटेजी के साथ। ठीक है जी, तो वो होता क्या है जी कि क्लाइंट आपके पास आता है, वो आपको रिक्वायरमेंट भेजता है, फर्स्ट रिस्पॉन्स कैसा होना चाहिए उसके बारे में पहले video बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। बहरहाल आपने उससे रिक्वायरमेंट ले ली और जो जो इन्फॉर्मेशन आपने उससे लेनी थी सारी आपके पास आ गई, सारी फाइल्स आपके पास आ गई। अब आपको पूरे प्रोजेक्ट की हंड्रेड परसेंट अंडरस्टैंडिंग है कि ये किस तरह से होगा। अब आपकी बारी है कि आप उसको एक कोट प्रोवाइड करें टाइम की और प्राइस की। तो प्राइस कोट जब आप प्रोवाइड करते हैं जनरली वहाँ पे येस और नो आ जाता है आपको, ठीक है, क्योंकि आप एक इस तरह से रिजिड कम्युनिकेशन यूज़ करते हैं प्राइसिंग कोट के बारे में कि क्लाइंट सुनते ही कह देता है no out of my budget, ठीक है, और आप रूम ऑफ निगोशिएशन नहीं छोड़ते अपनी कम्युनिकेशन में। तो कम्युनिकेशन को आप अगर इफेक्टिवली यूज़ करें, थोड़ी सी रूम ऑफ निगोशिएशन छोड़ें, उसकी एग्जांपल देता हूँ। क्लाइंट आया, उसने रिक्वायरमेंट्स दी, आपने समझ ली, सारी फाइल्स वगैरह ले ली। अब आप उसे कह सकते हैं it will be two hundred dollars, ठीक है। कई दफ़ा ये स्ट्रैटेजी काम कर जाती है, लेकिन मोस्ट ऑफ the time ये काम नहीं करती। क्लाइंट को आपने थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी शो करवानी होती है। मैं अपने जैसी क्लाइंट मुझे रिक्वायरमेंट भेजता है, मेरे दिमाग में तीन प्राइसेस क्रिएट होती हैं। पहली प्राइस, बेस्ट प्राइस जो मैं उससे लेना चाहता हूँ कि ये ये ऑर्डर जो है ना लेट से दो सौ डॉलर में अगर मिल जाए तो ये आइडियल है इतने पैसों में। दूसरी प्राइस मैंने सोची होती है कि अगर यहाँ तक भी मिल जाए तो काम चल जाएगा, ठीक है। और तीसरी प्राइस मैंने सोची होती है कि यस इससे नीचे अगर चला जाएगा तो मैं नहीं करूँगा। मतलब कि दो दो सौ डॉलर मैंने सोचा, अब मैंने मीडियोकर प्राइस सोची हुई है एक सौ पचास, एक सौ चालीस पे भी काम चल गया तो ठीक है। और सौ डॉलर मैंने एक अपनी walk out of the door price सोची हुई है कि ये सौ डॉलर से अगर नीचे चला गया तो नाइन्टी नाइन भी पे भी चला गया तो I walk out of the door, I will not take take his project, I will prefer कि मैं किसी वही वाला टाइम अगर कि, अपने किसी बेहतर प्रोजेक्ट को दे दूं जो मुझे बेहतर पैसे दे। तो फिर पहला मैसेज मैं कैसे करता हूँ, मैं फिर उसे ये इस, इस तरह रिजिड तरीके से नहीं कहता कि भाई दो सौ डॉलर लगेगा, मैं उसे कहता हूँ I am thinking maybe two hundred dollars for four days delivery, ठीक है। अब इसके अंदर इस जब मैंने I am thinking कहा ना तो मेरी कम्युनिकेशन से पता चल रहा है कि ये बंदा जो है ना फ्लेक्सिबल है, इसकी ये सिर्फ मतलब इसने कोई रिजिड कोट नहीं मुझे दे दी, ये फाइनल कोट नहीं है, इसके अंदर रूम फॉर निगोशिएशन है। अब इसके ऊपर मल्टीपल किस्म के रिस्पॉन्सेज हो सकते हैं। क्लाइंट हो सकता है कि I am sorry that's that's too expensive, that's out of my budget, या उसे के uh, या वो आपको ये भी कह सकता है are you serious, वो आगे आगे से ये भी कह सकता है I was actually thinking hundred dollars, ठीक है। अब हर सिनेरियो में डिफरेंट रिस्पॉन्सेज हैं, लेकिन लेट्स से वो कहता है कि मैं हंड्रेड सोच रहा था। अब आपने ऑलरेडी तीन प्राइसेस बनाई थी, सौ, डेढ़ सौ और सौ डॉलर, तो सौ पे तो ऑलरेडी आ चुका हुआ है। अब आपके पास लेवरेज है कि आप उसको कितना पुश कर लें। आप अब मैं इस पे क्या कहता हूँ, उसको कहता हूँ so hundred dollar is actually a little bit lower Than what I would normally charge for these kind of projects. I usually charge two hundred dollars, but since you are a first time buyer, या फिर अगर वो फर्स्ट टाइम नहीं है सेकंड टाइम बायर है, तो उसको ये भी कह सकते हैं since you are a second time buyer so I can do a discount for you. First time second time doesn't even matter, बस आपने ये कहना होता है कि इस वजह से स्पेशल डिस्काउंट आपको दे रहा हूँ कि आप पहली दफ़ा आए हैं या आप रिपीट बायर हैं। तो उसे मैं कहता हूँ so I am thinking I can come down to hundred and fifty for five days delivery. तो पहले चार दिन की डिलीवरी थी, अब पाँच दिन कर दी। अब उसको ये भी ना लगे कि ये वही वाला सेम पैकेज चार दिनों वाला ही मुझे डेढ़ सौ डॉलर का देने लगा है, तो फिर आपका इसका मतलब आपको तो कोई मकसद ही नहीं, आप उसको बस फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। आपने एक दिन जब इंक्रीज़ कर दिया तो उसको ये पता चल जाएगा कि हाँ ये टाइम बढ़ा है जिसकी वजह से थोड़े से पैसे कम हो गए हैं। वो शायद आगे, आगे से आपको ये कह दे कि would you be willing to do it for hundred and twenty dollar for six days delivery. आप उसे कहें I actually do not need like six days but I can come down to hundred and forty for five days delivery. ठीक है, अब आपकी यहाँ पे कोई ना कोई एग्रीमेंट हो जाएगा। बहरहाल कहने का मकसद ये कि थोड़ी सी रूम फॉर निगोशिएशन छोड़ें। कभी कभी अगर मैं रिजिड प्राइस दे दूँ ना और क्लाइंट का कोई एक डेढ़ मिनट रिप्लाई ना आए और वो ऑनलाइन बैठा हुआ है, तो मैं उसको अगले मैसेज में ये भी कह देता हूँ the prices, the price quote is a little bit flexible, if you we if we can negotiate on the number of days for the delivery I can come down a little. ठीक है, इससे क्या होता है कि क्लाइंट कहता है अच्छा ठीक है डिलीवरी टाइम पे कॉम्प्रोमाइज़ करके पैसे कम करवा लेते हैं। ठीक है, इससे भी थोड़ी सी रूम फॉर निगोशिएशन बचती है। बल आपने हमेशा एक रिजिड प्राइस नहीं सोचनी होती है, आपने दो तीन प्राइसेस अपने जहन में सोचनी होती हैं कि यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आ जाए, क्योंकि अगर आप एक एब्सोल्यूट प्राइस सोच के बैठ जाएंगे और रिजिड हो जाएंगे यही लेनी है, तो फिर आपके पास सारी लीड्स आपकी वेस्ट होना शुरू हो जाएंगी। तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि अपसेल करूँ, हमेशा एक हाई प्राइस से स्टार्ट करता हूँ, लेकिन अपनी निगोशिएशन, अपनी कम्युनिकेशन ऐसी रखता हूँ कि अगले बंदे को लगे कि हाँ इस बंदे के साथ मैं बात कर सकता हूँ, और ज़्यादा से ज़्यादा सवाल पूछता हूँ उससे कोट प्रोवाइड करने से पहले, ताकि उसकी इन्वॉल्वमेंट मेरे साथ बढ़ जाए। दूसरे अगर वो बायर्स के साथ बात कर, दूसरे सेलर्स के साथ बात कर रहा है, वो बगैर रिक्वायरमेंट की अगर उन्होंने कोट दे दिया तो उसके जहन में ये होता है कि इस बंदे ने मुझे पचास डॉलर की कोट दी है और इसने मेरे से कोई सवाल नहीं पूछा, तो शायद इसको ठीक से समझ नहीं आई। जबकि इस बंदे ने मेरे से दस सवाल पूछे हैं और ये दो सौ डॉलर कह रहा है, तो हो सकता है कि इसको वाकई में टेक्निकलिटीज़ की समझ आ गई और वाकई में मेरा प्रोजेक्ट जो है वो थोड़ा सा महंगा है, इसलिए ये ज़्यादा महंगी कॉस्ट दे रहा है। तो उसकी यही कोशिश होगी कि वो आपके साथ ही निगोशिएट करके, क्योंकि आपने उससे इतने सवाल पूछे हैं, उसकी इन्वॉल्वमेंट है, उसकी एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, इस पर एक और video बनाऊंगा, लेकिन उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की वजह से वो कहेगा कि मैं इसी बंदे के साथ कर लूँ, इसको इससे इसके इसकी कोट से थोड़ा सा नीचे ले आऊँ और जो बंदे ने मुझे सस्ती कोट दिया उससे थोड़ा सा ऊपर चला जाऊँ। एक जनरल स्ट्रैटेजी भी दुनिया में प्राइसिंग की यही रखी जाती है कि जो मीडियोकर प्राइस चीज़ें होती हैं ना, लोग कोशिश करते हैं कि वो ले लें। या तो आप बिल्कुल अल्ट्रा प्रीमियम मार्केट के अंदर अपने आप को करें कि मैंने दो सौ डॉलर से नीचे आना ही नहीं है। एट टाइम्स वो भी स्ट्रैटेजी काम कर जाती है, उस पर फिर क्लाइंट की हिस्ट्री डिपेंड करती है, क्लाइंट की स्पेंडिंग पावर डिपेंड करती है, क्लाइंट का क्लाइंट की कम्युनिकेशन डिपेंड करती है। उसके ऊपर भी एक video बनाऊंगा कि क्लाइंट की हिस्ट्री को आप कैसे देख सकते हैं। लेकिन Ideally never give a rigid quote to the client. Always keep a flexibility in your mind and try to negotiate with them. Tell them that you are open to talk. अगर मैं कोई कोट दे दी और क्लाइंट ने मुझे नहीं रिप्लाई किया तो मैं कोई 10 15 20 यानी कि 5-10 मिनट के बाद जब मैं देख रहा हूँ कि ऑनलाइन बैठा है, इसने मेरा मैसेज देख लिया एक किस्म का, लेकिन फिर भी रिप्लाई नहीं करा, तो मैं उसे कह देता हूँ व्हाट डू यू थिंक, ठीक है, या फिर मैं उसे कह देता हूँ let me know what do you think, या फिर मैं उसे ये कह देता हूँ कि it's open for negotiation, the price is a little bit flexible, if if you can give me more days I can come down price wise. इस तरह की कोई भी बात जिससे वो आपके साथ कम्युनिकेशन ओपन रखे। जैसे ही वो बंदा अनरिस्पॉन्सिव हो गया ना, वहाँ पे चांसेस हैं कि वो किसी और बंदे के साथ बात करे और वहाँ पे वो भाग जाएगा। कोशिश करें कि कम्युनिकेशन को शॉर्ट शॉर्ट चैट के अंदर ना छोटे छोटे मैसेजेस के साथ उसको इंगेज रखें, उसको इन्वॉल्व करें प्रोसेस के अंदर। जितना वो ज़्यादा इन्वॉल्व होगा उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आपको हायर करेगा। इस तरह की बहुत सारी स्ट्रैटेजीज मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ और अपने चैनल पे शेयर करता रहूँगा। अगर आप चैनल पे नए हैं definitely consider subscribing. I will see you guys in the next one. Thank you so much.